Hello everyone, welcome back again हम सबके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Easy Ayurveda with Vicky। आज का टॉपिक है अतिसार, जिसको हम diarrhea से कोरिलेट करते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये टॉपिक है, इससे 20 मार्क्स का क्वेश्चन बनता ही है। तो आइए आज हम अतिसार में सबसे पहले उसका व्याधि परिचय देखेंगे, उसके बाद निरुक्ति देखेंगे, फिर परिभाषा देखेंगे, उसके बाद निदान, पूर्व रूप संप्राप्ति, भेद बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भेद को देखते हुए ही हम लक्षण देखेंगे, फिर साध्य साध्यता देखेंगे और उसके बाद चिकित्सा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चिकित्सा का एक श्लोक जो मैं आपको आज याद करवाने वाला हूँ वो उतना ही इंपॉर्टेंट है जैसे आयुर्वेद में वात पित्त कफ। तो अतिसार का जो श्लोक होने वाला है अतिसार चिकित्सा का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन मुझसे इंस्टा पर भी पूछ सकते हैं, मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। व्याधि परिचय। अतिसार पुरीषवह, उदकवह और अन्वह स्रोतस की व्याधि है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो ये अतिसार है कौन से स्रोतस की व्याधि है। तो यहाँ पर आपने देख ही लिया है कि पुरीषवह, उदकवह और अन्वह स्रोतस की व्याधि है। उसके बाद बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन क्या बोला गया है कि द्रव मल की बार बार प्रवृत्ति होना ही इसका प्रत्ययात्म लक्षण है, जिसे हम कार्डिनल साइन भी बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये लाइन है, आप मेरे साथ साथ ही अपनी नोटबुक में लिखते जाइए और मेरे साथ साथ ही इस व्याधि को कंप्लीट कीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया है, एक कहानी मैं आपको सुनाता हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनेगा ये कहानी। क्या होता था पहले सतयुग में पशुओं को बुलाया जाता था, आमंत्रित किया जाता था, उनकी पूजा करी जाती थी और उन्हें छोड़ दिया जाता था, मतलब उन्हें मारा नहीं जाता था। लेकिन कुछ समय बाद क्या हुआ कि पशुओं को पशुओं की बलि देने लगे और ऐसा बोला जाता था कि जो बलि देता है और जिसकी बलि दी जाती है दोनों को ही पुण्य मिलता है। अब जब बलि दी जाने लगी तो वहाँ पर जितने भी पशु थे वो उनकी कमी होने लगी। अब बारी आई गाय की, ठीक है। तो गाय की भी कुछ टाइम के बाद गाय की भी बलि देने लगे और उस गाय के बाद जब गाय की बलि देने लगे तो उसका जो मांस था उसे एज अ भोजन, एज अ प्रसाद के रूप में खाने लगे। अब खाने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, सबका पेट खराब हुआ, ठीक है। सब बैठने लगे, कोई जंगल में इस कोने पे लोटा लेके बैठा है, कोई उस कोने में, तब वॉशरूम तो हुआ नहीं करते थे। तो फिर वहाँ पर भाई इन्वेस्टिगेशन हुई होगी कि भाई क्यों ऐसा हो रहा है, अभी तक तो सब ठीक चल रहा था, अब अब एकदम से ही सबका पेट क्यों खराब हुआ है। तो फिर वहाँ पर ये पाया गया कि गौ मांस के सेवन से अतिसार की उत्पत्ति हुई, ठीक है, होती है। क्यों होती है? अब क्योंकि जो गौ का जो मांस है, जो गाय का मांस है, ये पाचन में क्या होता है, गुरु होता है, उष्ण होता है, असात्म्य होता है, ठीक है, जिसके कारण से लोगों का वहाँ पर पेट खराब हुआ और सब लोग कोई इधर बैठा है लोटा लेके, कोई उधर बैठा है, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा। उसके बाद ये इन्वेस्टिगेशन पूरी हुई और ये पाया गया कि हाँ भाई अब ये फाइनल हो गया कि गौ मांस के सेवन से ही अतिसार होता है, ठीक है, क्योंकि गौ मांस का जो मांस है ये पाचन में क्या होता है, गुरु होता है, उष्ण होता है, असात्म्य होता है और असात्म्य होने के कारण मानसिक आघात होने से अग्निमांद होता है और अग्निमांद होने से अतिसार रोग की उत्पत्ति होती है। बहुत ही सिंपल वे में, ठीक है। तो उसके बाद आप सभी को पता है कि इसे हम आधुनिक मत से diarrhea भी बोलते हैं। तो ये था इसका व्याधि परिचय। कहानी आपने ढंग से सुनी ली होगी, कहानी भी आप लिख सकते हैं अगर लॉन्ग में आप इसे और इलेबोरेट करना चाहते हैं। उसके बाद अब हम चलते हैं निरुक्ति की ओर। निरुक्ति बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप सभी को ये कोटेशन याद होना चाहिए। क्या बोला गया है कि अतिशयेन सारयति नानाविध द्रव धातुन मलान वा इति अतिसारः, अर्थात अधिक मात्रा में जलीय अंश बहुल द्रव मल का निकलना अतिसार कहलाता है। बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अतिशयन शारयति नानाविध द्रव धातुन मलान वा इति अतिसार, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये निरुक्ति है, तो आप सभी को याद होनी ही चाहिए। अर्थात अधिक मात्रा में जलीय अंश बहुल द्रव मल का निकलना ही अतिसार कहलाता है। इसकी एक और निरुक्ति इस प्रकार से है कि अतिसार शब्द इति उपसर्ग पूर्वक श्रिक से बना है, ठीक है। इसमें इति का अर्थ होता है, सॉरी अति का अर्थ होता है प्रबुद्ध मात्रा में या अधिक मात्रा में, और श्र का अर्थ होता है शरण या निकलना। वही चीज़ यहाँ पर फिर बोला गया है कि अर्थात द्रव मल का बार बार गुदा मार्ग से प्रवृत्ति होना ही अतिसार कहलाता है। तो निरुक्ति में ये कोटेशन आप सभी को याद होनी चाहिए। अब हम चलते हैं परिभाषा की ओर। परिभाषा बहुत ही सिंपल है और छोटे-छोटे कोटेशन है, आप सभी को ये छोटे-छोटे कोटेशन तो याद होने ही चाहिए, ये आपको ज़्यादा मार्क भी यहाँ पर गेन कराते हैं। क्या बोला गया है कि अतिशरण अतिसार, छोटे-छोटे कोटेशन है। उसके बाद क्या बोला गया है कि गुदेन बहुद्रव शरणम अतिसार, ठीक है, अर्थात वही चीज़ यहाँ पर आ गई, अधिक मात्रा में जलीय अंश बहुल द्रव मल का निकलना अतिसार कहलाता है, अर्थात द्रव मल की बार बार गुदा मार्ग से प्रवृत्ति होना भी अतिसार कहलाता है। आधुनिक काल में हम, सॉरी, आधुनिक मतानुसार या आधुनिक काल में हम इसे diarrhea भी बोलते हैं। तो अतिशरण अतिसार गुदेन बहुद्रव शरणम अतिसार, बहुत ही इंपॉर्टेंट छोटे छोटे कोटेशन, कम से कम ये कोटेशन तो आप याद ही कर सकते हैं। तो ये थी इसकी परिभाषा। अब हम चलते हैं निदान की ओर। अर्श, अतिसार और ग्रहणी, इन तीनों रोग में ही अग्निमान होता है एवं ये एक दूसरे के परस्पर कारण बन जाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप सभी ने पहले पढ़ चुके होंगे ये सब। उसके बाद क्या बोला गया कि गौमांस के सेवन से सर्वप्रथम अतिसार रोग की उत्पत्ति होती है, पहले हमने पढ़ लिया है। उसके बाद इसके कुछ सामान्य निदान हम देखते हैं। क्या बोला गया है कि गुरु, अति स्निग्ध, अति उष्ण, अति द्रव, अति शीतल पदार्थ के सेवन से भी अतिसार रोग उत्पन्न हो सकता है। उसके बाद क्या बोला गया है कि अजीर्ण, अध्यशन, अध्यशन किसे बोलते हैं? जो हम शादी में करते हैं, पेट भर जाता है लेकिन तब भी खाते रहते हैं, खाते रहते हैं, तो उसे अध्यशन बोलते हैं। उसके बाद विरुद्ध भोजन सेवन से, उसके बाद क्या बोला गया है कि विष प्रयोग, भय, शोक, वेग धारण से भी अतिसार रोग की उत्पत्ति हो सकती है। उसके बाद कृमि दोष आदि, ठीक है, तो कृमि दोष से भी निदान, ये सब कृमि दोष भी निदान जो है अतिसार के बन सकते हैं। तो ये था कुछ सामान्य निदान। अब हम चलते हैं आगे पूर्व रूप की ओर। आचार्यों ने अतिसार रोग के निम्न पूर्व रूप वर्णित किए हैं, आइए देखते हैं इन्हें क्या बोला गया है। सबसे पहले देखते हैं कि हृदय, नाभि, गुदा और उदर एवं कुशी प्रदेश में सूची भेदनवत पीड़ा होती है। सूची भेदन, सूची बोलते हैं सुई, तो सुई चुभने जैसी पीड़ा होती है। उसके बाद जो दूसरा बोला गया है वो बोला गया है कि अंग में शिथिलता होना, अंगों में शिथिलता हमें देखने के लिए मिलती है। उसके बाद अधोवायु या अपान वायु का अवरोध यहाँ पर होता है। फिर क्या बोला गया कि मल प्रवृत्ति अभाव, ठीक है, मल की प्रवृत्ति में अभाव, ये भी इसका एक पूर्व रूप होता है। ये मैं आगे आपको और अच्छे से समझाऊंगा। उसके बाद जो लास्ट है वो बोला गया कि भोजन का अविपाक होना भी इसके पूर्व रूप है। तो ये थे इसके पूर्व रूप। अब हम चलते हैं संप्राप्ति की ओर। संप्राप्ति में बोला गया है सबसे पहले निदानों के सेवन से हमारे जो दोष है वो प्रकोपित दोष हो जाते हैं और विशेषकर यहाँ पर वात, ठीक है, तो निदानों के सेवन से हमारे त्रिदोष प्रकोपित हो जाते हैं, जिसके कारण अग्निमांद हो जाती है। अग्निमांद होने से आम दोष कफ की उत्पत्ति होती है, जो कि आंत्र में हमारे शोभ उत्पन्न करता है और पुरीष उदक और स्रोतस की, पुरीष उदक स्रोत आदि स्रोतस की यहाँ पर दुष्टि करता है, जिसके कारण मल की अति प्रवृत्ति होती है, जिसे हम अतिसार रोग कहते हैं। I repeat, निदानों के सेवन से हमारे त्रिदोष और विशेषकर वात प्रकोपित होते हैं, जिसके कारण अग्निमांद हो जाता है। अग्निमांद होने से आम दोष कफ की उत्पत्ति होती है, जिसके कारण आंत्र में शोभ उत्पन्न होता है और पुरीष उदक और अन्नवह स्रोतस की दुष्टि होती है, जिससे कि मल की अति प्रवृत्ति होती है, जिसे हम अतिसार कहते हैं। आप इसे एज अ इस सीक्वेंस में भी लिख सकते हैं और अपने वर्ड्स फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें विशेषकर वात जो दोष होता है वो वात प्रधान त्रिदोषज होता है। दूसरे इसमें उदक और पुरीष होता है। स्रोतस आप सभी को पता है, पुरीष, उदक और अन्नवह स्रोतस, ठीक है। तो ये थी इसकी संप्राप्ति। आप इसे इस फ्लो चार्ट में भी लिखें और अपने वर्ड्स फॉर्म में भी आप इसे लिख सकते हैं। अब हम चलते हैं भेद की ओर। भेद बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आइए देखते हैं इसके अतिसार के कितने भेद होते हैं। तो संहिताओं में अतिसार के छह भेद बताए गए हैं। आचार्य चरक मतानुसार छह भेद कौन कौन से हैं? वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और पांचवा भयज और शोकज। तो जो लास्ट के जो दो, दो है, भयज और शोकज, इसे हम आगुंतज भी बोल सकते हैं। उसके बाद आचार्य हमारे जो चरक है उन्होंने भी इसके छह भेद बताए हैं। उन्होंने वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, बस उन्होंने भयज की जगह पे आमज बोल दिया, ठीक है, और शोकज की जगह पे शोकज ही है, ठीक है। और इसमें भी जो फिफ्थ और सिक्स मतलब आमज और शोकज है, इन्हें हम क्या बोल सकते हैं? आगुंतज भी बोल सकते हैं।
उसके बाद सामान्यतः पुरुष की अवस्था के आधार पर अतिसार के दो भेद होते हैं। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बोला गया है। इसी को देखते हुए ही हम चिकित्सा करते हैं। मैं आपको इसका एक श्लोक भी याद कराऊंगा, ठीक है, तो वो हम आगे याद करेंगे। सबसे पहले आपको याद होना चाहिए कि संहिताओं में अतिसार के कितने भेद बोले गए, छः भेद। जो चरक है, चरक ने वात पित्त कफ सन्निपातज और हमारा भयज और शोकज बोला है, और लास्ट के जो दो है भयज और शोकज, इन्हें हम आगुंतज भी बोल सकते हैं। उसके बाद सुश्रुत ने भी सेम बताया, बट उन्होंने भयज की जगह पर आमज यहाँ पर बोल दिया, और उन्होंने भी जो फिफ्थ और सिक्स्थ आमज और शोकज है ये आगुंतज बोले हैं। और हम पुरुष की अवस्था को देखते हुए अतिसार के दो भेद बोलते हैं, आम अतिसार और पक्व अतिसार। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आम अतिसार और पक्व अतिसार, तो ये भेद भी आपको याद होने चाहिए। अब हम चलते हैं आगे लक्षण की ओर, ठीक है। तो इसके लक्षण हम आगे देखेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसकी साध्य साध्यता, ठीक है। साध्य साध्यता में क्या बोला गया है कि वातज पित्तज कफज अतिसार ये सुख साध्य होते हैं, इसलिए मैंने ग्रीन से लिखा है। उसके बाद जो हमारा सन्निपातज शोकज और भयज जो अतिसार है ये हमारे कृच साध्य होते हैं, तो ये इसकी साध्य साध्यता है। अब हम चलते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी चिकित्सा की ओर। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि हम इसका एक श्लोक याद करने वाले हैं, बहुत ही बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट श्लोक है। तो आइए ध्यान से देखिएगा इस श्लोक को, आप सभी को ये श्लोक याद होना ही चाहिए। क्या बोला गया है कि देखिएगा कि आम पक्व क्रम हित्वा न अतिसार क्रिया यतः, अर्थात अतिसार में आम अवस्था तथा पक्व अवस्था के क्रम को छोड़कर चिकित्सा नहीं हो सकती, नहीं हो सकती वर्ड मैंने यहाँ पर यूज करा है, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया है कि अतः सर्व अतिसारेषु ज्ञम पक्व आम लक्षणम, अर्थात इसलिए आम तथा पक्व मल का लक्षण जानना आवश्यक होता है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या बोला गया कि अतिसार में सबसे पहले हमें आम और पक्व देखना चाहिए कि भाई आम अवस्था है कि पक्व अवस्था है, ठीक है। तो इनके ज्ञान के बिना हमें अतिसार रोग की चिकित्सा नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो क्या बोला गया कि आम पक्व क्रम हित्वा न अतिसार क्रिया यतः अतः सर्व अतिसारेषु ज्ञम पक्व आम लक्षणम, अर्थात अतिसार में आम अवस्था तथा पक्व अवस्था के क्रम को छोड़कर चिकित्सा नहीं हो सकती, इसलिए आम तथा पक्व मल का लक्षण जानना आवश्यक होता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये श्लोक है। एक दो बार आप लिखेंगे ईजिली आपको याद हो जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि हमारा जो अतिसार है इसमें हमारी दो कंडीशन बन गई, एक आम अतिसार और एक पक्व अतिसार। तो अब हम इन दोनों के ही हिसाब से अब अपनी चिकित्सा स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चिकित्सा में आपको श्लोक लिखना ही लिखना है। उसके बाद जैसा मैंने बोला गया है दो कंडीशन आपको बनानी है। अतिसार में दो कंडीशन हमारी बन गई, एक हमारी आम अवस्था की और एक हमारी पक्व अवस्था की। ठीक है, तो अब हम आगे देखते हैं। सबसे पहले आम अतिसार की चिकित्सा हम देखते हैं। ठीक है, तो क्या बोला गया है, अब आम अतिसार की कंडीशन में क्या है, आपकी, आपके जो पेट है, आपका जो कुशी है, उसके अंदर आम की कंडीशन हो रखी है। तो क्या बोला गया है कि बलवान रोगी के लिए अतिसार में आम अवस्था में लंघन से बढ़कर दूसरी कोई औषधि है ही नहीं। तो अगर आपको जानना है, आपने देख लिया कि हाँ भाई आम की कंडीशन है, तो आम की कंडीशन में लंघन से बढ़कर कोई औषधि होती ही नहीं है, क्योंकि लंघन कराने से प्रवृत्त जो बढ़े हुए दोष है उनका शमन होता है और आम का पाचन हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये तो ऑब्वियस बात है, ठीक है, कॉमन सेंस की बात है कि अगर आम की कंडीशन है तो लंघन कराना है, तो लंघन से क्या होता है, दोषों का शमन होता है और आम का पाचन होता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और क्या बोला गया है कि आम अतिसार में सर्वप्रथम ग्राही और स्तंभक औषधियों का प्रयोग नहीं कराना चाहिए। ठीक है, इस कंडीशन में ये नहीं कि आप उसे ग्राही और स्तंभक औषधियाँ दे दे, नहीं। ठीक है, आम अतिसार की कंडीशन में ग्राही और स्तंभक औषधियों का प्रयोग नहीं कराना चाहिए। यदि आम अतिसार में इन औषधियों का द्वारा आम जो मल है उसे रोक लिया गया तो ग्रहणी, अर्श, शोथ, पांडु आदि रोग उत्पन्न होने की संभावना होती है। ठीक है, नॉर्मल सी बात है, कॉमन सेंस की बात है। आम की कंडीशन है, लंघन कराइए, लंघन कराने से क्या होगा, दोषों का शमन होगा, आम का पाचन होगा। ठीक है, और इस कंडीशन में हमें आम अतिसार की कंडीशन में ग्राही और स्तंभक औषधियों का प्रयोग नहीं कराना है। अगर कोई वैद्य है जो इनका औषधियों का सेवन करा देता है तो क्या हो सकता है, ग्रहणी, अर्श, शोथ, पांडु आदि रोग हमारे उत्पन्न हो सकते हैं। आम अतिसार की कंडीशन में आप कुछ औषधीय योग याद कर सकते हैं। प्रमिथ्या, ठीक है, तो प्रमिथ्या का मतलब आप सभी को पता होना चाहिए कि इसका अर्थ होता है दीपन एवं पाचन कषाय। ठीक है, ध्यान रखिएगा कि प्रमिथ्या अपनी नोटबुक में आप लिख सकते हैं, प्रमिथ्या का अर्थ होता है दीपन एवं पाचन कषाय। ठीक है, उसमें आप याद कर सकते हैं जैसे प्रमिथ्या से पिपले आदि कषाय और पृष्ठपर्णी आदि प्रमिथ्या। ठीक है, तो यहाँ पर आप ये याद कर सकते हैं। उसके बाद कुछ चूर्ण आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे त्रियुष्ण आदि चूर्ण हो गया, शुंठे आदि चूर्ण हो गया, लवण भास्कर चूर्ण बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लवण भास्कर चूर्ण भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और वटी में तो एक इंपॉर्टेंट वटी जो आप सभी को पता है, संजीवनी आदि वटी और शंख वटी। ठीक है, तो ये थे आम अतिसार की चिकित्सा। लंघन कराना है, लंघन कराने से क्या होगा, दोषों का शमन होगा, आम का पाचन होगा, और इसमें हम ग्राही और स्तंभक औषधियों का प्रयोग नहीं कराते हैं। क्यों? अगर इन औषधियों का प्रयोग कराकर मल को रोक दिया जाए तो क्या होगा, हमारा ग्रहणी, अर्श, शोथ, पांडु आदि रोग उत्पन्न हो सकता है। इसमें कुछ औषधि योग प्रमिथ्या हो गया, जैसे चूर्ण हो गया कुछ और वटी, ठीक है। तो ये इतनी वटी आप याद कर सकते हैं, इतने चूर्ण आप याद कर सकते हैं, इतना आपके लिए इनफ है। तो ये थी आम अतिसार की चिकित्सा। अब हम चलते हैं अपनी मेन इंपॉर्टेंट जो हमारी है पक्व अतिसार चिकित्सा, ठीक है। तो अब क्या है, पक्व अतिसार की कंडीशन है, तो इसमें क्या बोला गया है कि इस अवस्था में स्तंभक और सग्राही औषधि का प्रयोग कराना चाहिए। अब इस कंडीशन में आप प्रयोग करा सकते हैं हमारी स्तंभक और ग्राही औषधियों, ठीक है। उसके बाद कुछ प्रमुख योग आप याद कर सकते हैं। इसकी एक निमोनिक है, क्या बोला गया है कि वृद्ध गंगा फेन साथ कूप जाती है, ठीक है। जो एक लड़की है वृद्ध गंगा जिसका नाम है, वो फेन के साथ कहाँ जाती है, कूप, कुएं पर जाती है। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। वृद्ध गंगा फेन के साथ कूप जाती है, तो वृद्ध गंगा से आप याद कर सकते हैं कि वृद्ध गंगाधर चूर्ण और गंगाधर चूर्ण। उसके बाद फेन से आप याद कर सकते हैं कि हमारा अहिफेन आसव, सात से आप याद कर सकते हैं सूत शेखर रस, कूप से आप याद कर सकते हैं कर्पूर रस, और जाति से याद कर सकते हैं आप जातिफल आदि वटी। बहुत ही इंपॉर्टेंट मुख्य योग है आपके, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रमुख योग है, आप सभी को ये योग याद होने चाहिए, ठीक है। और क्या बोला गया कि इन औषधियों के साथ पक्व अतिसार में तक्र, हमारा यवागु, कांजी व लाजा सत्तू भी हम दे सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी कंडीशन होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट। हमने चिकित्सा देखी, सबसे पहले हमने चिकित्सा का श्लोक याद करा, उसके बाद हमने देखा कि आम कंडीशन में जब आम अतिसार की कंडीशन होगी तब हमें क्या करना चाहिए, पक्व अतिसार की कंडीशन होगी तब हमें क्या करना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अतिसार है, ये अतिसार बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी मार्क्स यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो होप करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, एंड अगर प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। So thanks for watching, keep supporting, thank you.